उत्तर प्रदेश की सियासत में किस तरह से इन तारीखों के ऐलान के साथ ही तपिश तेज हो गई है। Mohsin Raza उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। मोहसिन जी, सबसे पहले इन तारीखों के ऐलान के साथ उन पाबंदियों को लेकर क्या कहिएगा जो 15 जनवरी तक रहने वाली हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी हमेशा से देश के संविधान में विश्वास रखती है, देश के कानून में विश्वास रखती है और Election Commission ने जो गाइडलाइन जारी की है, हम हमेशा से उसका पालन करते आए हैं। हमारी तैयारियां पूरी हैं और हम हमेशा से, और भी चुनाव आपने देखा लगातार देश में चुनाव होते रहते हैं, तो उन चुनाव के मद्देनजर भारतीय जनता पार्टी हमेशा से तैयार रहती है कि जो गाइडलाइन हमें Election Commission देगा, इलेक्शन आयोग देगा, हम उस गाइडलाइन के तहत उसका पालन करते हुए आगे बढ़ेंगे, हम उसी तरह से काम करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए ये चिंता उन लोगों की हो सकती है जिनकी कोई तैयारी ना हो या कोई ज्यादा जानते ना हो, क्योंकि हम तो विश्व की सबसे बड़ी संगठन और पार्टी हैं।
हम्म। हम्म।
हम सारे कानून भी जानते हैं और कानून का पालन भी करते हैं, हमें नियम कायदे कानून सब आते हैं। तो इसलिए हमें लोगों की सुरक्षा भी देखनी है।
लेकिन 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 मोहसिन जी, वर्चुअल रैली के लिए BJP के पास इंफ्रास्ट्रक्चर है क्योंकि वो सत्ताधारी पार्टी है, और समाजवादी पार्टी के पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है क्योंकि वो सत्ताधारी पार्टी नहीं है।
और
ये आरोप लगा रहे हैं वो आप पर कि हम लोग कैसे कनेक्ट कर पाएंगे अपने वोटर से।
देखिए, आप इसलिए उनको थोड़ी सी तकलीफ हो रही है। अगर उन्होंने कोरोना काल में अपने वोटर, अपने कार्यकर्ताओं को वर्चुअल रैली के जरिए लोगों की मदद के लिए भेजा होता, क्योंकि उस समय जब लॉकडाउन चल रहा था तो भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता, हमारा पूरा संगठन 18 से 20 करोड़ का हमारा संगठन है, सब लोग वर्चुअली एक दूसरे से जुड़े हुए थे कि ताकि हम गांव गरीब की चिंता कर रहे थे कि किसके यहाँ मास्क है कि नहीं है, किसी के यहाँ राशन है कि नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम उस समय वो काम कर रहे थे। इसलिए ये जो डिजिटल इंडिया है, माननीय प्रधानमंत्री का जो संकल्प है, न्यू इंडिया इसी को कहते हैं।
हम्म।
टेक्नोलॉजी को आप जितना आगे लेकर जाएंगे उतनी तेजी से आपका भी विकास होगा, देश भी आगे बढ़ेगा।
हम्म।
तो अगर उन्होंने नहीं किया, ये उनकी नादानी है। वो तो कहते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री को लैपटॉप चलाना नहीं आता है, टैब चलाना नहीं आता है, तो अब वो शिकायत क्यों कर रहे हैं?
हम्म। हम्म।
ये ये उनसे सवाल पूछ लीजिएगा। वो तो कहते हैं कि मुख्यमंत्री जी को टैबलेट चलाना नहीं आता है, उनको क्रिकेट खेलना नहीं आता है, तो उन्हें सब कुछ आता है। अब समझ में आया ना अखिलेश यादव जी?
लेकिन मोहसिन जी, मोहसिन जी, मोहसिन जी, ऐसे में एक सवाल ये भी होता है, वो ये कि गांव देहात में जो इंटीरियर में आखिरी पंक्ति का जो व्यक्ति है, क्या आपको लगता है कि वो डिजिटल तौर पर इतना मजबूत है कि वो वर्चुअल रैली के जरिए आपसे या किसी और पॉलिटिकल पार्टी से जुड़ पाएगा या जुड़ सकता है?
ये जोड़ा जाता है, ये हमारी जिम्मेदारी है, हमने जोड़ा है। हम डिजिटल के जरिए हमारा गांव का जो बूथ अध्यक्ष है उसके नीचे 11 लोग होते हैं, वो गांव के लोगों को लेकर बैठता है, वो वहां की समस्या, वहां की चिंता हमें बताता था, हमारे संगठन तक पहुंचाने का काम करता था, सरकार तक पहुंचाने का काम करता था।
हम्म। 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 हम्म।
हमने वर्चुअली काम किया है, हम घर में थोड़ी बैठे रहे।
हम्म।
आपने देखा नहीं, हमारे उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जब कोरोना पॉजिटिव हुए थे तब भी वर्चुअली वो काम करते रहे। ऐसा नहीं कि घर में बैठ गए क्वारंटीन होकर इन लोगों की तरह।
वो कह रहे हैं, अखिलेश यादव कह रहे हैं ये जो तारीखों का ऐलान हुआ है ये सिर्फ महज तारीखें मत समझिए, ये उत्तर प्रदेश में बदलाव की तारीखों का ऐलान है।
हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बदलाव की तारीखों का ऐलान है। ये लोग सब साफ होने जा रहे हैं। इन्होंने किया ही क्या है उत्तर प्रदेश में? ये तैतालीस और चवालीस सीटें लेकर जो घूम रहे हैं, तो इनके पास ये भी क्यों रह जाएं?
हम्म
प्रदेश की जनता इंतजार कर रही है कि जब आपने कुछ किया ही नहीं है तो आप छियालीस एमएलए भी क्यों रखेंगे अपने पास में?
हम्म
हम पूरी तरीके से सब भाजपा को देंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने अच्छी नीति और नियत से काम किया है, ईमानदारी से काम किया है, कोरोना में हमको बचाने का भी काम किया है, हमारी जीविका चलाने का भी काम किया है।
ठीक है, ठीक है,
हमने राशन करोड़ों करोड़ लोगों को पहुंचाया है मुफ्त में, हमने किसी को भूखा नहीं सोने दिया है, माननीय प्रधानमंत्री से लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने।
ठीक है। मोहसिन जी शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े और आपने इन बातों को रखा।